नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए एक और प्रश्न हल कर लेते हैं और ये फिर से प्रतिच्छेदी और अप्रतिच्छेदी रेखाओं पे और मैं कहूँ कि बहुत ही जो आधारभूत आपके पास त्रिभुज के गुणधर्म हैं उस पर आधारित है। और चलिए आइए इसको हल करें। तो दिया गया है कि पी क्यू रेखा जो है वो पी एस के लंबवत है और पी क्यू और एस आर आपस में यहाँ पे समांतर भी दिए गए हैं, ठीक है। और बताया गया है कि एस क्यू आर जो कोण है वो 28 डिग्री है और क्यू आर टी कोण पैंसठ डिग्री है, तो एक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आइए हम त्रिभुज पी क्यू एस में त्रिभुज के तीनों आंतरिक कोणों के योगफल का अगर हम गुणधर्म प्रयोग करें तो हमारे पास आ जाएगा कि 90 डिग्री और x और एक्स वाई का योगफल 180 डिग्री होगा। और यहाँ से हमें पता चल गया कि x और y जो है 90 डिग्री के बराबर होंगे, ठीक है। तो इस बात को हम कथन एक यहाँ पे कह करके लिख लेते हैं। अब आप देखिए कि अगर ये दोनों रेखाएँ समांतर हैं तो कोण पी क्यू आर और कोण क्यू आर टी बराबर होंगे। कोई बता सकता है क्यों? क्योंकि ये दोनों कोण एक आंतर कोण बना रहे हैं, या फिर मैं कह लूं अकंत, अतः एक आंतर कोण बना रहे हैं। कौन सी रेखाओं के बीच में? पी क्यू और एस आर जो कि आपस में समांतर हैं। अब पी क्यू आर का मान जो है एक्स प्लस अट्ठाईस डिग्री है और क्यू आर टी का मान पैंसठ डिग्री है। यहाँ से अगर हम दोनों तरफ अट्ठाईस घटाएंगे तो पैंसठ माइनस अट्ठाईस यानी कि सैंतीस डिग्री हमें मिल जाएगा। अब अगर इसको हम एक में प्रतिस्थापित करें तो हमारे पास क्या आएगा, प्रतिस्थापित करें तो हमारे पास आएगा कि सैंतीस डिग्री प्लस वाई बराबर नब्बे डिग्री हो जाएगा और y का मान हमें कितना मिल जाएगा, तिरपन डिग्री। तो इस प्रकार से हमने x और y का जो मान है वो निकाल लिया। यहाँ पे हमने अप्रतिच्छेदी रेखाएँ और एक त्रिभुज के योगफल का गुणधर्म प्रयोग किया है। आइए हम एक और और आखिरी प्रश्न यहाँ पे कर लें, और ये प्रश्न ये कह रहा है कि दी गई आकृति में त्रिभुज पी क्यू आर की भुजा क्यू आर को बिंदु एस तक बढ़ाया गया है। तो जैसे ही आपको ये बढ़ाया गया है शब्द समझ में आ जाए, इसका हमें क्या मतलब है कि यहाँ पे हम बहिष्कोण का प्रयोग करने वाले हैं, बहिष्कोण गुणधर्म या कह लीजिए बहिष्कोण प्रमेय का प्रमो प्रमेय का प्रयोग करने वाले हैं। यदि कोण पी क्यू आर और कोण पी आर एस के समद्विभाजक बिंदु टी पर मिलते हैं, समद्विभाजक मतलब कि अगर ये x है तो ये भी x हो गया और ये y है तो ये भी भाई y हो गया। तो सिद्ध कीजिए कि कोण क्यू टी आर जो है वो क्यू पी आर का आधा है। तो आइए इस ओर अग्रसर हों और हमें दिए गए कथन का अगर बायां भाग हम देखें तो वो है कोण की क्यू टी आर। अब कोण क्यू टी आर जो है वो कौन सा कोण है, वो ये वाला कोण है, है ना। और हमें क्या करना है, हमें इसको क्यू पी आर यानी कि इस कोण के पदों में लिखना है, इस कोण से उसका संबंध निकालना है। तो आइए देखते हैं। तो क्यू टी आर आपको कौन से त्रिभुज में नजर आ रहा है, त्रिभुज क्यू टी आर में। और इसको हम लिख सकते हैं कि ये 180 में से अगर हम कोण टी क्यू आर और कोण टी आर क्यू को घटा दें तो हमें मिल जाएगा। ठीक है, अब देखिए ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मैं पी क्यू आर तक पहुंचना चाह रही हूँ और टी क्यू आर जो कोण है वो कोण पी क्यू आर का आधा है और टी आर क्यू जो कोण है वो क्या है, कोण पी आर क्यू और कोण पी आर टी के बराबर है। ठीक है, अब इससे हमें क्या पता चला कि ये 180 माइनस आप देख रहे हैं कि ये आया पी क्यू आर का आधा और ये आ गया पी आर क्यू। ठीक है, तो अब हम धीरे धीरे उस त्रिभुज पे पहुँच रहे हैं जिसका पी, ये जो कोण है क्यू पी आर मैं जिसे कहूँ वो एक हिस्सा है। अब पी आर टी को अगर आप देखिए तो ये क्या है, ये है आधा किसका, कोण पी आर एस का, क्योंकि प्रश्न में ही दिया गया है कि आर टी जो है वो समद्विभाजक है। अब इसको ऐसा कर लेते हैं कि 180 माइनस यहाँ पे अगर हम आधा उभयनिष्ठ निकाल लें तो कोण पी क्यू आर और कोण पी आर एस हमें मिल जाएगा और साथ में हमारे पास कोण पी आर क्यू तो है ही।
अब अगर आप यहाँ पे बहिष्कोण गुणधर्म का प्रयोग करें तो आप देख सकते हैं कि कोण पी आर एस क्या है। कोण पी आर एस हो जाएगा आंतरिक, जो हमारे पास विपरीत कोण है उन दोनों के योगफल के बराबर, यानी पी आर एस बराबर हो जाएगा कोण पी क्यू आर और कोण क्यू पी आर के योगफल के बराबर, और कोण पी आर क्यू तो हमारे पास पहले से ही है। अब इससे हमें क्या फायदा हुआ, आइए देखते हैं। जब हम इसको और हल करेंगे तो हमें मिलेगा 180 डिग्री माइनस आधा और पी क्यू आर और पी क्यू आर जुड़ करके दो पी क्यू आर हो गया, और साथ में हमारे पास आधा क्यू पी आर और बचा, और साथ में कोण पी आर क्यू भी है। अब ये दो और ये दो कट गया, यानी कि 180 डिग्री माइनस हमारे पास क्या क्या है, कोण पी क्यू आर और साथ में माइनस कोण पी आर क्यू और, और चूंकि यहाँ पे हमारे पास ये ब्रैकेट के बाहर नकारात्मक चिन्ह था तो ये माइनस क्यू पी आर भी मिलेगा। अब 180 में से आप कोण पी क्यू आर को घटा रहे हैं और कोण पी आर क्यू को घटा रहे हैं, तो आपको कौन सा कोण मिला? आपको पहले वाले ब्रैकेट को हल करके कोण क्यू पी आर मिला और आप उसमें से आधा कोण क्यू पी आर घटाएंगे तो आपके पास बचेगा शेषफल आधा कोण क्यू पी आर, और यहीं पे सिद्ध हो गया। बहुत ही जरूरी प्रश्न है, तीन अंक का कम से कम ये आएगा। और यहाँ पे हमने त्रिभुज के दो गुणधर्म जो कि उसके आंतरिक कोणों का योगफल और उसके बहिष्कोण के ऊपर आधारित है, उनका भी प्रयोग किया है। मुझे आशा है कि मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।